इसको ठीक करना पड़ेगा सुबह के नौ बजे कुंती निवास के दर्वाजे पर दस्तक होती है कंधे पर बैग और हाथ में एक लिफाफा लिए एक शक्स कुंती निवास के बाहर खड़ा हुआ अंदर से किसी के आने का इंतजार कर रहा था तब भी महेश दर्वाजे पर आता है अगर इस घर से किसी ने कुछ ओर्डर किया है तो मैं पार्सल रिसीव नहीं करने वाला ले जाओ वापस पार्सल पताओ सुबह सुबह भी तुम आ जाते हो पार्सल लेकर अरे इस वक्त मैं पढ़ाय करनी चाहिए ये उम्रे डिलिवरी करने की है क्या बिटा ये सब छोड़ो ये कोई काम अच्छा थोड़ी ना है अरे कितने लोगों का मन दुखता होगा ऐसा क्या कर रहा हूं मैं अंकल जी जिससे किसे का मन दुखे अरे तुम दोसरों के घर में पार्सल पहुंचाते हो जिससे तुम्हे तो फाइदा होता है पर पैसे तो उनके लग जाते है ना जिनके घर पार्सल पहुंचता है तुम्हारा क्या जाता है बिटा जेब तो हमारी ढीली होती है पता भी है तुम्हें कितने पैसे भरने पड़ते हैं मुझे अपसे इस घर से कोई order दे तो कह देना कि तुम delivery नहीं करते वैसे लाए क्या हो तुम पहली बात तो ये अंकल जी की delivery boy किसी को delivery देने से मना नहीं कर सकते और दूसरी बात मैं delivery boy नहीं हूँ आप घबराये मत तुमारी वेश पूशा देखकर ही मुझे लगा था कि तुम जरूर बैंक से आये हो पहले तो तुम लोग लोन देते हो फिर डबाल ट्रिपल करके इंट्रेस्ट वसुलते हो इतना मुरक नहीं हूँ मैं नहीं चाहिए बाबा तुमारा लोन ये पीछे मेरा बंगला देख रहे हो कैसे बनाया है मैंने एक एक वक्त का खाना छोड़कर पर लोन कभी नहीं ली अब समझ में आया कि इस घर में बिजली बिल पहुचाने कोई भी स्टाफ क्यों नहीं आना चाहता अच्छा फसाया रिंकू तुने मुझे अरे क्या घुसूर पुसूर घुसूर पुसूर कर रहे हूँ साब समझता हूँ मैं कुछ बेशने आये हो क्या या फिर नेट वर्किंग का काम है तुमारा मैं बिजली बिल लेकर आया हूँ अंकल जी ये पकड़िये बिजली बिल और मुझे माफ कीजिए अरे रुको रुको मुझे बिजली बिल देखने दो कुछ उन्नेस बिस रहा तो पर रेशु अपना हाथ छुड़वा कर आगे भाग जाता है फिर महेश बिजली का बिल देखता है दर्वाजे पर खड़े अपने ससूर को कामता देख मेगा घबरा जाती है मुम्मी जी लगते पापाजी को मिर्गे का दोरा पड़ा है जल्दी से जूता सुंगाईए ना इने और ये कहकर महेश बही दर्वाजे पर मुर्चित होकर गिर पड़ता है सभी घरवाले भागते दोरते उसके पास पहुँचते है ने ने मेगा मम्मी का जूता सुंगाने से पापा नहीं उठने वाले मम्मी जूते पहनती हैं कितना है तुमे एक काम करो पड़ोस के चंदर अंकल से उनके सौक्स लेयाओ उनके तो शरीर की बद्बू से मचलिया मर जाती है तो उनके सौक्स से तो पापा उठी जाएंगे और अपने पड़ोसी चंदर का बद्बूदार सौक सुंगती ही महिश हूश में आ जाता है सारे नाक के बाल जल गए मेरे अरे क्या सुंगा दिया कर में जलो तुमने आप तो रह नहीं दीजे कितने दिनों के बाद आज मैंने एक्सरसाइस शुरू की थी और आपके पीछे मुझे अपने जूते खोलने पड़ गए यहां आठ दस हजार का बिल आ रहा है और तुम्हें अपने जूतों की पड़ी है क्यासे आ गया इतना बिल पूरे शहर की विजली हमारे घर से चल रही है क्या दस हजार का बिल पर मैंने तो 2000 की पोर्चेजिंगी थी ये लो मैं बिजली बिल की बात कर रहा हूँ बहू इस महीने मैंने ध्यान नहीं दिया 2000 का आने वाला बिल 10,000 चला किया क्या करती हो दिन बर बहू घर पर तुम मैं और प्रेम तो घर पर रहते नहीं और आप सिता जी AC आन करके एक्सेसाइज करती है क्या इसलिए शरीड बैसा का वैसा ही वजन कम नहीं हो रहा आपका दिन बर AC चलाती है और रात बर आ आ कर रोती रहती है अरे भई AC चला चला कर आप लोगों ने अपनी हड़ी आग ला लिया बोल लिया हो गया मेरी बहु कोई बिजली बरबाद नहीं करती और नहीं मैं अरे बिल गलत आ गया होगा 11 बज रहे हैं दुकान का वक्त हो रहा है भेज दो मुझे लुटा दो पैसे सब लुटा दो सीता महेश को दुकान तो भेज दीती है पर महेश का दुकान में जरा अभी मन नहीं लगता और वो वापस अपने घर आ जाता है और चिपके से रसुई के बाहर खड़े होकर देखता रहता है कि सभी क्या कर रहे है लाईए ना दिदी सब जी को फ्रिज में रख देती है मैं समझ रही हूं मैं तुझे बार बार फ्रिज खुलना है ताकि ठंडी हवा ले सके है ना अरे क्या करूँ दी बड़ी तेजगर में लग रहे लिए और तभी महेश रसुई में आकर फ्रिज का स्विच आफ कर देता है अरे पापा जी राद भर से लाइट नहीं अभी तो लाइट आईए और आपने स्विच बंद कर दी ऐसे तो फ्रिज बे रखा हुआ सारा सामान खराब हो जाएगा तो इतना सामान बनाना ही क्यों है बहू कि फ्रिज में रखना पड़े उतना ही बनाओ के तुरंट खत्म हो जाए पर इस घर में सब कोई पहले कहते है कि जो मन है बना लो मैं खा लूँगा और फिर कुछ और खा लेते हैं जिसके कारण खाना हमेशा बच जाता है ऐसे ही कल रात की बात देख लीजी प्रेम ने कहा था कि मैं रोटिया खाऊंगा आपने भी तो कहा था कि आप परवल की सबजी खा लेंगे पर आप लोगों ने खाई नहीं न वही इफरीज में पढ़ी है वो सब मुझे नहीं पता और तू प्रेती हवा खाना है तो अपने घर पर खा करा समझी ये कहा कर महेश रसुई से बहार चला जाता है कुछ देर बाद खाना बना कर प्रीती बर्तन धूरी थी तब ही महेश किचन में आता है और वही पड़े साबुन के बार को उठा कर कहता है यही तो पानी में तुमने साबुन की बट्टी बना कर रखती है अब साबुन तो पिगल कर खतम हो गई इसलिए पंदरा दिन चलने वाला साबुन आज किल हफते बर में खतम होता जा रहा है अब से तुझे साबुन चाहिए होगा तो मुझसे मांगना मैं साबुन का एक हिस्सा काट कर ही तुझे दूँगा तू उसी के लायक है बोलना तु नहीं ची बईया पर घर के मार्दों को इस तरह रसोई की कामों में उंगली करना शोबा नहीं देता पर हमारा महेश कहां रुखने वाला था वो तो अपनी हरकते वैसी की वैसी ही रखता है शाम के वक्त सीता अपने घुटनों पर तेल लगा रही थी तब ही महेशाकर तेल की शीशी उठा लेता है तुम्हारे पास तो पहले से दर्द के लिए बाम है ना फिर इस तेल को मंगवाने की क्या ज़रूत थी वो भी इतना महंगा पात सो रुपए अरे पात सो रुपए कितने होते हैं पता भी हैं तुम्हें एक तो दिन भर तुम एसवी में बैठी रहती हो फ्रिज का ठंडा पानी पीती हो और चलने फिरने के नाम पर ट्रेड मिल पर वॉक कर लेती हो ऐसे हो गया तुम्हारा ये दर्द ठी हैं ये सब सोचना छोड़ो और सुबह उटकर ग्रांड में वॉक करना शुरू करो और वॉक भी नहीं तो घर के काम में लग जाओ मैं तो सोच रहा हूँ प्रीती को हटा देते पैसे भी बचेंगे और इसी बहाने तुम्हारे हाथ पेर भी खुल जाएंगे तेखिए जी आप न ये नौटं की मेरे साथ मत कीजिए पिछले 36 सालों में मैंने आपको गरमा गरम रोटियां सेक सेक के खिलाई है अब 50 साल की हो गई हूँ मैं आप भी रसोई में रहूँ ऐसी बचत नहीं करने मुझे रात के वग सब खाने पर बैठे थे सभी के प्लेट में आती है सिर्फ एक रोटी और जरासी सबजी ये देखकर महिश चौंक जाता है अभी अभी ऑफिस से लौटा प्रेम भूख से लक्रक के कहता है बस एक रोटी मेगा कम से कम सभी की प्लेट में दो रोटी तो दो और इतनी चोटी रोटी ये तो एक कोर में खत्म हो जाए अब जो है यही है मैंने और रोटी नहीं बनाई क्योंकि तुम लोगों का कोई भरोसा नहीं है न कभी तुम दो रोटी मांगते हो तो कभी तीन जिस कारण मुझे हमेशा ज्यादा रोटीयां बनानी पड़ती है और फिर वो बची रह जाती है और वेस्ट होती है अज सुबह पापा जी ने कहा कि सब कुछ इतना ही बनाओ कि एक बार में खत्म हो जाए इसलिए मैंने सबकी एक ही रोटी बनाई है अंदर किचन में बस एक रोटी बची है जो कि मेरी है ठीक किया ना मैंने पापा जी सत्या नाश अब दुकान से भूखा आदमी आएगा और एक रोटी खाएगा तो रात बर उसके पेट में गुड़ गुड़ नहीं होगी क्या पापा मेगा ने किया तो वही था जो महेश ने कहा था पर महेश अब कहता क्या खाते वक्त बोलते नहीं है अरे पर इसमें खाने का क्या है इतना सा खाना तो देख कर ही खतम हो गया अगली सुबह ताजी चेटनी पीसने के लिए जैसे ही मेगा मिक्षर ग्राइंडर आउन करती है फारन महेश किचन में पहुँच जाता है और मिक्षर ग्राइंडर बन कर देता है यह प्रीती किसी काम की नहीं है तो ज़ह दिया था ना मैंने सिल्बट्टा रखने के लिए जा सिल्बट्टा लेकर आ देख बहु यह है सिल्बट्टा और यह धनिया इस पर ऐसे रख और इसे पीसना शुरू करते ऐसे ना तेरे हाथों की एक्सिसाइस भी हो जाएगी काम का काम और बचत की बचत हद कर दी पापाजी ने इतनी गर्मी में सिल्बट्ट्ट्ट पर धन्य की चटनी कैसे पीसूंगी मैं वेट लॉस का भूथ तो ममी जी को चड़ा है पापाजी मुझे नहीं इतनी गर्मी है कि मुझे घमोरी आ गई है अब सिल्बटे पर चटनी कैसे पीसू गर्मी कुल पाउडर लगाया की चीज़ दी उससे न आपको घमोरी नहीं होगी मैं भी वही लगाती हूँ लगती हूँ लगती हूँ ना फ्रेश यह है मेरी तरोतासगी का राज कोई जरूरत नहीं इन चीज़ों की इस मंद बुद्धी की बात सुनकर पाउडर में पैसे बरबात करने की कोई जरूरत नहीं है समझी बहू जब धनिया पीस दिये तो साथ में पुदिना भी पीस ले और उसे भी शरीर पर लगा ले दो दिन में सारी घमोरी ठीक हो जाएगी ये सारे देसी नुस्क है पुदिना शेदिर को ठंडा रखता है इतनी मेहनत के बाद सारा काम करके जैसे ही मेगा अपने कमरे में जाकर AC आउन करती है उसकी आँख लग जाती है तभी चुपके से महेश कमरे में आता है और देखता है की मेगा सो रही है महेश AC बंद कर देता है AC के बंद होते ही मेगा क्या खुल जाती है हुद कर दिये पापाजी ने अब बहुत हुआ अब अगर मैंने इनकी या आदत नहीं सुधारी तो मेरा नाम भी मेगा नहीं और अगली सुबह से ही मेगा अपना प्लान शुरू कर देती है रसुई से काम करती हुई मेगा बाहर हौल में बैठे अपने सुसुरू जी के पास आती है और सबसे पहले हौल का फैन आफ कर देती है ये लीजिए पापाजी नियूस्पेपर इसे से न पंका हाक लीजिए और जब हाथ ठक जाये न तो इसे पढ़ लीजिगा अब बेकार में एक ही आदमी के लिए फैन आउन करने का कुछ फाइदा नहीं है न पापाजी तब ही प्रीटी किचन से बाहर आती है और मेगा से कहती है प्रीच आउन करना ना पड़े इसके कारण कितनी बार खाना बना रहे लिए दिदी आपको अंदाजा भी है कि इससे कितना सिलंडर वेश्ट होता है एक काम किजी भईया आप हमारे लिए चूला चला दीजी मुझे तो चूला जलाना आता नहीं ने तो मैं ही जला लीती मेरे घर पर तो इंडक्शन है ना आप चूला जला दीजी हम उसी में खाना बना देंगे क्यों दीदी और प्रिती बाहर जाकर चूला लेकर आती है और महेश को चूला जलाने की ड्यूटे पकड़ा देती है चूला जलाया तो मुझे कम से कम 25 साल हो गए ठीक है कोशिश करता हूँ पता नहीं कितना वक्त जाएगा इसमें हो जाएगा भईया फिकर मत कीजे आखिरकार बच्चत करने की बात है अगर आप अच्छे से चूला जला लेंगे ना तो हमें ये महेंगे सिलंडर पर पैसे नहीं लगाने पड़ेंगे और ये चूला जलाते जलाते आपकी एक्सेसाइज भी हो जाएगी पापा जी एक्सेसाइज की एक्सेसाइज हर बच्चत की बच्चत और पहली बार में ही मेगा मारती है सिक्सर और अपने प्यारे सिसर को क्लीन बोल्ट कर देती है अपनी बहु की इस मूवी में सीता भी हाथ बटाने से पीछे नहीं अटती पूरे तीन घंटे मैनत करने की बाद महश चुला जला ही लेता है पर उसकी कारण उसकी कपड़े जरूर गंदे हो जाते हैं जैसे कि महश नाने के लिए बातरूम की और बढ़ता है सीता उसे रोकती हुई कहती है अरे आप नहाने के लिए जा रहे हैं फिर आप कपड़े खोलेंगे तो उसे धोने के लिए हाँ मैं फिर मशीन आउन करनी पड़ेगी एक दिन में कितनी बार मशीन चलाएंगे जी बेकार में बिजली भी लगती है और ज्यादा यूज से कहीं मशीन खराब न हो जाए आप एक काम कीजिए नहाने के बाद अपने कपड़े हाथ से दो कर छट पर डालते न वैसे कपड़े धूल रहे हैं तो एक काम कीजिए न मेरे कुछ नाय कपड़े हैं वो भी आप दो दीजेगा अब मैं उन्हें लॉंडरी में दूंगी तो बेकार में एक साड़ी के सौ सर रुपया लग जाएंगे वाँ ममी जी वाँ ये आइडिया तो बड़ा अच्छा है पापा जी क्यों ना कपड़े की ड्यूटी आप ही ले लीजे वैसे भी ना आज कल आप घर पर रहते हैं अक्यले घर पर बैठे बैठे कहीं आपको डिप्रेशन की बिमारी होगी तो ना बाबा ना फिर उसमें अलग खर्च कपड़े धोने में आपका दिमाग लगा रहेगा तो दिमाग की भी एक्सिसाइस हो जाएगी और बच्चत की बच्चत भी क्यों मम्मी जी और नहाने के बाद विचारा महिश गमचा लपेट कर पूरे दो घंटे तक अपने कपड़े धोने के बाद अपने बीवी की कपड़े धोता है फिर थक हार कर डाइनिंग टेबल पर आकर वो आवाज लगाती हुए कहता है अरे बड़ी थकावट हो गई है कुछ खाने को तो दे दे बहु अपने सिसुर के आवाज सुनकर महिश के आगे परोस्ती है मेगा एक रोटी और जरा सी चटनी इस रोटी पर घी नहीं लगा बहु दीदी तो भर भर की घी लगाती है भाईया इनको समझी कितनी है पर मैंने बोल दिया अब से वेकार में रोटियों पर घी नहीं लगेगा दाल में घी सब खाई रहे न और घी खाकर करेंगे क्या ये घोड़ा कभी घी तेल खाता है क्या पर कैसा तंदूरिस्त है न और सभी एक एक रोटी खाएंगे तो वेट लोस का वेट लोस भी हो जाएगा और बचत की बचत दिन भर मैनत करने के बाद महेश को खाने मिलती है एक मातर रोटी ये तो इतनी गर्मी है उपर से फ्रिज भी आन नहीं है वहना कोल ड्रिंक ही पी लेता है खैर थोड़ी दिर आराम करता हूँ और जैसी ही एसी आन कर महेश लेटता है अचानकी कमरे में लाइट्स ओफ हो जाती है साथ ही साथ पूरे घर में अंधेरा हो जाता है अपने फोन की फ्लेश लाइट ओन कर महेश कमरे से बाहर आता है जहां वो देखता है कि उसकी बीवी और बहु हाथ में कैंडल लिए भूतों की तरह यहां वहां घूम रही है अरो तो कैंडल लेकर क्यों घूम रही है बहू क्या बात होगी किसी का जनम दिन है क्या आज ये जनम दिन तो बेकार के उस टांडे है पापा जी सुबह तो भगवान की कृपा से इतनी रोशनी रहती है कि हमें लाइट्स ओन करने के जरूरती नहीं पड़ती अब बच गया है शाम के छे इसलिए कोई लाइट्स ओन करके बिजली का बिल ना बढ़ा दे इसलिए मैंने मीटेर ही आफ कर दिया कैंडल तो है ही बाकि सब न्यूस पेपर से हवा खा लेंगे क्यों ममी जी और इतना ज्यादा प्रेशर बनाया जाता है महेश को लाइन पर लाने के लिए पांच दिन बाद एक सुबा भागता हुआ प्रेम अपने पिता के गले लग जाता है और उनसे कहता है ये लीजे पापा जी आपकी पहली कार मेरी कमाई के पैसो से तु पागल हो गया है क्या तुने गाड़ी क्यों खरी दी ये भगवान फिजूल के खर्चे जा वापस करके आ इसे पापा जी खर्चे तो जीवन भर रहेंगे पर ये छोटी छोटी खुश्या ही तो हमारे मन को स्वस्त रखती है इतने पैसे बचा कर हम जाएंगे का ये आदमी कभी नहीं सुधर सकता और अब तक चुप सीता कुस्से में कहती है भगवान ने जब बदनसीबों की लिस्ट बनाई होगी न तो सबसे उपर आपका नाम ही लिखा होगा मैंने आज से पहले आपके जितना बदनसीब इंसान नहीं देखा जिसके बेटे बहु इतने अच्छे हैं कि आगे से आगे सब कुछ उसके लिए करते हैं पर उसे उनकी कदर ही नहीं उल्टा उनके किये हुए पर पानी फेर देता है जाने क्या मज़ा आता है आपको ऐसा करके आज के जमाने में जहां बेटा अपने बाप को सेलरी तक नहीं बताना चाहता बहु सास ससुर को दो रोटिया नहीं देना चाहती वहाँ आप हर वक्त अपनी बहु को किसी ना किसी बात पर टोकते रहते हैं और आज प्रेम आपके लिए गाड़ी लेकर आया तो भी आपको उससे तकलिफ है आप जिसे इंसान को ना कुछ मिलना ही नहीं चाहिए अब समझ में आता है कि क्यों कुछ बच्ची अपने पैरंस के साथ रहना नहीं चाहते नहीं नहीं ममी जी बस हो गया अब कुछ मत कहिए नहीं बहु आज मुझे कहने दे चाहिए क्या आपको है पता तो चले मुझे अगर प्रेम आपकी पीट पीछे कार लिया आता तो क्या आप उसे रोक पाते पर बेचारे ने उस कार की चावी अपनी बीवी के हाथों में ना रखते हुए आपके हाथों में रखती और फिर भी आप मैंगी, सस्ती, खर्च, फिजूल यहीं सब किये जा रहे बगल वाली विमला का बेटा अपने माबाप को पूछता तक नहीं है दोनों मिया बीवी घूम लेते हैं और फिर सास सुसुर में से अगर कोई पूछ ले तो दस बाते सुना देते हैं आप तो खुश नसीब है जो आपका बेटा श्रवर्ण और बहु बेटी से बढ़कर है माना हमारे जमाने में यह सब नहीं होता था पर जमाने के साथ थोड़ा बदलना सीखिए महेश ची वरना मैं अपने बेटे बहु के साथ खड़ी हो जाऊंगी और आप इस घर में अकेले हो जाएंगे मुझे माफ कर दे प्रेम उचसे बहुत बड़ी गलती होगी ठीक कहा सिता जी आपने मैंने कभी अपने बच्चों के अफर्ट्स पर ध्यान ही नहीं दिया मैं तो हमेशा बच्चत पर ही लगा रहा पर अब मैं बदलने की पूरी कोशिश करूँगा ला बिटा गाड़ी की चाबी दे मैं जरा एक राउंड लगा कर आता हूँ वैसे ये डीजल की कार है कि पेट्रोल की क्यों पापा जी ते पिटा वो पेट्रोल ज्यादा मैंगा है न डीजल की कार रहती तो सस्ते में काम हो जाता ए भगवान ये आदमी भी न